नमस्कार दोस्तों, हमारे इस Astrology एंड Palmistry चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस हाथों के बारे में और जानेंगे क्या क्या विशेषता है इस हाथ में और ऐसा व्यक्ति जीवन में क्या क्या कर सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कलर ऑफ this hand की। इस हाथ का कलर थोड़ा पिंकिश एंड वाइटिश कलर का है। पिंकिश कलर का हाथ होना एक शुभ संकेत देता है। ऐसा व्यक्ति जब चाहे एग्रेसिव मोड अपना सकता है और जब चाहे सॉफ्ट नेचर भी अपना सकता है। इस वजह से जीवन में ऐसा व्यक्ति एडजस्टिव नेचर का होता है और ऐसा व्यक्ति जीवन में मन चाह गोल पा सकता है और ऐसे व्यक्ति को जीवन में कभी धन की कमी नहीं आएगी। उसके बाद हम देखेंगे कि उंगलियों के बारे में, ये हो गई गुरु की उंगली। गुरु की उंगली थोड़ी सी शनि की उंगली की झुकी हुई है, तो ये दर्शाती है कि व्यक्ति के जीवन में जो जो ये आध्यात्मिक कार्य करेगा उसमें इनको सफलता थोड़ी कम मिलेगी। उसके बाद मिडल ये जो फैलेंज है वहाँ पे आड़ी रेखाएँ दर्शाती है कि व्यक्ति के जीवन में उन्हें पेट संबंधी रोगों हो सकते हैं, जैसे एसिडिटी हो गई, इंटेस्टिनल प्रॉब्लम हो गया, पाइल्स हो गया या फिर लेडीज़ प्रॉब्लम हो गई। ऐसी ये जो रेखाएँ होती है, आड़ी रेखाएँ गुरु की उंगली के मिडल फैलेंज पे, तो ये सब पेट रिलेटेड प्रॉब्लम दर्शाती है। उसके बाद में इस हाथ में विशेष एक देख रहा है कि इन्होंने ये जो है तर्जनी उंगली की उन्होंने ये नेल्स बढ़ा रखी है, तो ये इसकी वजह से ऐसा व्यक्ति ओवर डोमिनेटिंग नेचर का बन जाता है। सभी जगह पे अपनी ही खुद की बात मनवा लेना ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा पसंद आने लगता है और इस वजह से इनका नेचर थोड़ा एग्रेसिव बन जाता है और इनके झगड़े होते रहते हैं नेचर की वजह से। और झगड़े का और एक रीज़न है कि इनके हाथों पे ये जो आड़ी रेखाएं बन रही है ये दर्शाती है कि नेचर की वजह से इनके इनके कलीग के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ झगड़े होते रहते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि ये जो शनि की उंगली है ये व्यक्ति को गंभीर बनाती है, आध्यात्मिक दिलाती है। पैसों के मामले में भी शनि की उंगली शुभ मानी जाती है। तो ये एक स्ट्रेट बन रही है, इसका झुकाव किसी और उंगली की तरफ नहीं है, ये एक शुभ संकेत है। उसके बाद है सूर्य की उंगली, हमें कीर्ति प्रदान कर देती है, कला, बुद्धिमत्ता, इस सब के मामले में हमें सूर्य की उंगली से पता चल जाता है। और सूर्य की उंगली इनकी स्ट्रेट है, इसमें आड़ी रेखाएं थोड़ी मौजूद हो, ये दर्शाती है कि जो कॉस्मोस से आने वाली सूर्य संबंधी रेखाएं हैं, सूर्य संबंधी जो भी एनर्जी है, उनका इनके हाथों में आने में थोड़ी बहुत दिक्कत है। इस वजह से इनकी समाज में थोड़ी बुराई कभी-कभी हो जाएगी।
उसके बाद हम देखते हैं ये जो लिटिल फिंगर है, इन इसकी ऊंचाई ज़्यादा नहीं है। आमतौर पर ये इस फैलेंज तक इसकी ऊंचाई होने पर व्यक्ति की वाणी, उसके साथ साथ व्यक्ति का व्यवहार और व्यक्ति के बिजनेस में उसे सफलता मिल जाती है। तो जैसे इन्होंने फर्स्ट फिंगर का या फिर तर्जनी उंगली का ये जो नेल बढ़ाया है, वैसे अगर इन्होंने छोटी उंगली का अगर नेल बढ़ाया होता तो इनको बिजनेस में बहुत ही अच्छी मदद मिल जाती और इनका बिजनेस सक्सेसफुल हो जाता। छोटी उंगली जो है ये लो सेट है, ये दर्शाती है कि थोड़े शाई किस्म का ऐसे व्यक्ति का नेचर है। उसके साथ ही उनको बुध की एनर्जी कॉस्मोस से जो मिलनी चाहिए वो ठीक तरह से मिल नहीं रही। उसके बाद हम देखते हैं ग्रहों के बारे में। देखिए, हाथों में ग्रह सबसे अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहे हैं वो है शुक्र। उसके बाद है गुरु पर्वत भी अच्छा खासा डेवलप हो रहा है। गुरु व्यक्ति की महत्वाकांक्षा दर्शाता है, आध्यात्म दर्शाता है, लीडरशिप क्वालिटी व्यक्ति की दर्शाता है। तो इनके हाथों पे गुरु जो है बृहस्पति पर्वत अच्छा खासा डेवलप हुआ है, इस पर अच्छे चिन्ह बने हैं। सक्सेस लाइन या फिर ये देखिए ऊपर की तरफ जाने वाली रेखा यहाँ पे मौजूद है, ये दिखाते हैं कि व्यक्ति जीवन में अच्छा प्रोग्रेस करेगा। उसके बाद देखते हैं कि ये जो शनि पर्वत है ये थोड़ा नीचे दबा हुआ है, ये दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन थोड़ा गंभीर किस्म का होने वाला है। उसके साथ ही पैसों रिलेटेड कोई प्रॉब्लम भी आ सकती है, लेकिन मनी लाइन डेवलप होने की वजह से उनके जीवन के प्रॉब्लम थोड़े मिट जाएंगे। लेकिन भाग्य रेखा भी इनकी थोड़ी घुमावदार लेके बन रही है, ये एक बुरा चिन्ह माना गया है, इसके बारे में हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे सूर्य पर्वत। सूर्य पर्वत पे भी ये इस तरह से सूर्य रेखा बन रही है, ये दर्शाती है कि व्यक्ति के जीवन में उनके थोड़ी बुराइयां समाज में उनके प्रति निगेटिव थिंकिंग भी बढ़ सकती है। उसके बाद में देखिए बुध पर्वत। बुध पर्वत की जगह थोड़ी उसे कम मिली है क्योंकि बुध की उंगली लो सेट है। ये अगर व्यक्ति की बुद्धिमत्ता बिजनेस में थोड़ी निगेटिविटी लाती है। उसके बाद मैरिज लाइन यहाँ पे ही मौजूद है बुध रेखा के ऊपर, ये दर्शाती कि व्यक्ति के जीवन में लेट मैरिज होगी। उसके साथ ही मैरिज होने के बाद ये देखिए मैरिज लाइन से एक रेखा नीचे की तरफ जा रही है, ये दर्शाती है कि व्यक्ति के शादी के बाद उनके पति के साथ अच्छे संबंध नहीं रहेंगे और डिवोर्स के भी चांसेस हैं।
उसके बाद हम देखेंगे शुक्र पर्वत के बारे में। शुक्र पर्वत बहुत ही अच्छा डेवलप हुआ है और इस वजह से शुक्र पर्वत ज़्यादा ओवर डेवलप होने की वजह से ऐसे व्यक्ति लेटेस्ट फैशन ट्रेंड फॉलो करना ऐसे व्यक्ति को पसंद होता है, ऐसा व्यक्ति फैशनेबल होता है, लग्जरियस आइटम या फिर लग्जरियस लाइफ जीना ऐसे व्यक्ति को पसंद होता है। अपनी, अपने पास जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो दूसरों के तरफ दिखा के यानी शो ऑफ करना ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा पसंद आता है। उसके बाद देखते हैं कि उनकी ये जो अंगूठा है वो भी अच्छी खासी हाइट वाला है, थोड़े पीछे झुकने वाला है अंगूठा। ये दर्शाता है कि व्यक्ति ज़्यादा ही एडजस्टिव नेचर का है इंसान है और दूसरों की बातों से ऐसा व्यक्ति इन्फ्लुएंस हो जाता है। लेकिन ये जो अंगूठे का फर्स्ट फैलेंजेस है उससे बड़ा सेकंड फैलेंज है, ये दर्शाता है कि व्यक्ति होशियार है, उसे जल्दी कोई चीज़ समझ में आ जाती है, सोचने समझने की उसकी ताकत बहुत ही बढ़िया है और व्यक्ति व्यवहारों के मामले में और उसकी वक्तृत्व शैली बहुत ही अच्छी है। लेकिन ये जो तिल बन रहा है अंगूठे पे, ये एक बुरा चिन्ह माना गया हमारे शास्त्रों के हिसाब से। ये दर्शाता है कि व्यक्ति को शुक्र रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उसमें निगेटिविटी हो जाती है, व्यक्ति ज़्यादा ही कुछ शो ऑफ करने में चला जाता है। संतान प्राप्ति में भी ऐसे व्यक्ति को दिक्कत आती है। शुक्र संबंधी सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम भी ऐसे व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति के जीवन में हमें देखी गई है। उसके बाद हम देखेंगे कि प्रमुख रेखाओं के बारे में। ये सबसे पहले हम देखते हैं कि जीवन रेखा, जीवन रेखा स्टार्ट में बिल्कुल भी यहाँ पे ब्लैंक दिखाई दे रहा है या फिर हल्की सी जीवन रेखा नज़र आ रही है। ये दर्शाती है कि व्यक्ति का बचपन यानी 20 इयर्स तक व्यक्ति की लाइफ में नोटिसेबल इकोनॉमिक प्रोग्रेस नहीं हुआ या फिर उनका जीवन स्टार्ट में इकोनॉमिक वीकनेस में गया है, गरीबी में गया है। उसके बाद में अच्छी खासी जीवन रेखा, अच्छी हेल्थ, अच्छी इकोनॉमिक कंडीशन और अच्छी लाइफ दर्शाती है। उसके बाद हम देखते हैं मंगल पर्वत। मंगल पर्वत ये जो दबा हुआ है, ये दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन में थोड़ा कम एग्रेशन दिखाई दे रहा है। मंगल पर्वत से जो भी आता है एग्रेसिव नेचर वो कम दिखाई दे रहा है। उसके बाद हम देखते हैं कि ऐसे व्यक्ति के हाथों में ये जो मस्तिष्क रेखा है वो उसकी एक ब्रांच जा रही है मंगल पर्वत की तरफ और दूसरी जा रही है चंद्र पर्वत की तरफ और आखिर में यहाँ पे क्रॉस बन रहा है चंद्र पर्वत पे। ये दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन में उनको उनकी जो थिंकिंग प्रोसेस है, थॉट प्रोसेस है, उस पे ऊपर इनका कंट्रोल नहीं रहेगा। कभी-कभी ओवर थिंकिंग हो सकती है और कभी ऐसे व्यक्ति को साइकेट्रिक ट्रीटमेंट भी लेनी पड़ सकती है। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो है हृदय रेखा, हृदय रेखा पे आइलैंड बन रहे हैं। ये बुरा चिन्ह माना गया है हमारे शास्त्रों के अनुसार। जिन व्यक्तियों के सूर्य पर्वत के नीचे यहाँ पे आइलैंड बन रहे हैं, ऐसे व्यक्ति को आय संबंधी यानी आंखें संबंधी प्रॉब्लम हो सकती है और हृदय रेखा पे आइलैंड बनना हृदय संबंधी रोगों को भी दर्शाता है। धन्यवाद दोस्तों।